हमोग नस वीडियो में विडियो उसे इस व्डियो मेर्व है उसे चावर करने वाले हैं तो लास्ट वीडियो में अल्रेडी अशूर निया है दोनों अलोग अलोरिधम काफी हैं विक Awesome काफी via नंकौन्करें काम करते हैं सो अगर आप प्युट एस मौत उसके अंदर मैंने काफी concepts को बहुत clarity के साथ explain किया है अगर इससे पहले कि हम quicksort में आगे बढ़ें मैं एक short summary देता हूं कि divide and conquer technique क्या होती है so divide and conquer technique में हम क्या करते हैं जो भी हमारा problem होता है so say हमारा problem in the sense हमारा unsorted subarray क्योंकि हम sorting algorithms देख रहे हैं so in that case जो भी हमारा unsorted subarray है यह हमारा problem statement है हम हमारे problem statement को क्या करते है求 multiple sub-arrays यह multiple sub-problem में क्या करते हैं by different right so और फिर ऐसे हम continuously करते जाते है when per simly हम again and again क्या करते रहते हैं इनने divide क्रते करतेथे थे so and finally हम क्या करते हैं जो भी सब से smaller product होता है जो finely шир whatnot आजाता है कि हम हमारे problem को आगे और further सब डिवाइड नहीं कर सकते उसके बाद में हम क्या करते merging करना शुरू करते यह technique जो है मतलब merging या फिर आप बोल सकते हो conquer करना शुरू करते हैं तो यह कुछ divide and conquer का short summary था इस technique में हमने अल्रेडी देखा है कि मर्सॉट जो है वह इसी टेखनीक में काम करता है जिसे मैंने काफी detail में explain किया है ना अभी जो quicksort है यह भी इसी टेखनीक में काम करता है है तो लेट्स चेक आउट किये है क्या algorithm और यह किस तरह से function करता है और यह किस तरह से मर्सॉट से अलग है कि सब्सक्राइब का definition देख लेते हैं सब्सक्राइब को बताया कि क्विक्सॉट भी मर्सॉट के जिसे ही डिवाइड कॉंकर टेखनीक के उपर बेस्ट है अब यहां पर क्या कहा गया है कि that picks an element as a pivot जो भी आपका unsorted problem है या unsorted sub array या array है उसमें से कोई भी element को as a pivot pick करता है pivot क्या है pivot basically pointer nothing else so and partition is the given array around the pick pivot और जो भी pivot ओपिक करेगा वो उस pivot के basis पे array को क्या करने वाला है partition करने वाला है c divide and conquer algorithm के ओपर based है मतलब anyway यह हमारे data set को partition करने वाला है पर यह partition पहले मर्शॉट के case में हम देख रहे थे तो मिड निकालते थे हम मीडियन निकालते थे उसके basis पे partition करते थे left half right half में यहां हम पिवेट के basis पे करेंगे पिवेट से चोटे जितने भी elements से उसारे आपके left half में पिवेट से बड़े जितने भी elements से उसारे आपके right half में आएंगे तो कुछ इस तरीके से हम पिवेट के basis पे partition करने वाले in quick sort and play by placing the pivot in its correct position in the sorted array so जब भी partition होगा पिवेट के सारे चोटे element पिवेट से जितने भी चोटे elements से उसारे left half में आएंगे और पिवेट से बड़े जो भी सारे element है और right half में जाएंगे तब पिवेट जो है वो sorted सब्सक्राइब के एकदम का अपने position में अपने correct position में आ जाएगा यह आपको बेटर में समझेगा जब हमें सब्सक्राइब लेते हैं अगर आप चाहे तो आप randomly कोई भी element को भी चूस कर सकते हैं सब्सक्राइब सब्सक्राइब लेंगे आपको कई और ऐसे वीडियोज मिल जाएंगे जहां पर की first element को कि एस पिवेट लिया गया है सब्सक्राइब ले सकते हैं नाव से यह फॉट जो है इसे अगर मैं इस पिवेट कंसिडर करू तो आप देखेंगे मैंने एक सिंपल सा एक्जामपल यह यह हम कैसे किये हैं वह मैं आपको बताऊंगा आगे एक्जामपल में फिलाल ता मेरा बस एक पॉइंट एक्सप्लें करना था इसलिए मैं इसो लिखाऊं तो यह अगर इसे में अगर आज पिवेट कंसिडर करू तो यह पिवेट से छोटे जितने भी एलिमेंट्स है इस पूरे अंसौर्टे लेस्ट में वह यहां पर आ गये हैं ओके अब देख सकते हो 953 और 8 यह सार और इस पिवेट से बड़े जितने भी एलिमेंट्स है 2720 वह इस साइड आ गये हैं ओके सो अब अगर आपने आपर देखेंगे यह जो पिवेट है पिवेट है यह सौर्टेड एरे में अपने पोजिशन में आ चुका है यह हमारा डेफिनेशन भी कह रहा है प्लेस्टिंग अभी में इन चारो अभी देखिया यह ने चार जो है कि हमें चारे लिमेंट के सारे जब्स किया सौर्टेड एlly कि हम इसे ascending order में sort कर रहे हैं तो क्या यह सौटेड है definitely सौटेड नहीं है तो मैं again इस पर क्या करूंगा same logic apply करूंगा और यहां पर भी सौटेड नहीं है तो इसके उपर भी मैं same logic apply करूंगा याने left half and right half में again pivots लेने हैं और again same steps जो अब हमें आगे बताऊंगा वह हमें prefer करना है follow करना है but मतलब recursion का काम यहां पर भी आने वाला है हम recursively same procedure जो अभी हम देखेंगे कि कैसे हमें quick sort में sorting करनी है recursively हमें same procedure left half में भी और right half में भी लगाना है वह बाठ ठीक है अब लगाएंगे तो यह sort हो जाएगा but the thing is अगर आप नहीं पर देखेंगे तो 9 5 3 18 चारों को मैं sort करूंगा तो भी वह इन ही चार position में ही वह sort होने वाले है वह इसते अलब कोई और position में जाने नहीं वाले in the same manner इन दोनों को जब मैं sort करूंगा तो इनके places आपस में change हो सकते है बट कोई इसता इडिया कोई यह basic नहीं बोलने का मतलब यह है कि 14 को कोई replace नहीं करने वाला है मतलब जो हमारा pivot है उसको अपने sorted array में अपना place मिल चुका है तो every iteration या every recursive call में हमारा जो भी pivot होगा वह हमेशा क्या होगा अपना position जो है वह sorted array में वह धूंड़ेगा तो अभी यहां pivot मान लीजे 14 है 14 को अभी हमने proper place कर दिया है सो भी 14 से छोटे element इस तरह 14 से बड़े इस तरह अब वह sort होंगे तो भी वह इन ही places में रहेंगे आगे पीछे हो सकते पर इन ही places में रहेंगे in the same way यह भी sort होएगा तो यह भी आगे पीछे होएगा बट इन ही चारों में ही यह अट्टिकेगा तो basically 14 का place को नहीं लेने बाला है मतलब जो भी हमारा pivot होता है उससे हम क्या करते quick sort में उसका proper position जो होने वाला है sorted सा बैरे में वह हम उससे देते हैं तो अब हम पूरा proper example देखते हैं with proper steps ताकि आपको पूरी तरह से समझ में आए कि यह काम कैसे करता है यहां पर मैंने same example लिखा हुआ है अब हम पूरे step by step समझेंगे कि हम quick sort कैसे इस पर apply करते किस तरह से इसकी functionality होगी everything और जो भी मैं अभी समझाओंगा आपको अच्छी तरह से steps को अपने दिमाग में रखना है क्योंकि हम इन्ही steps को ही refer exactly same steps को refer करके हम code करने वाले हैं okay so it's very important कि आप यहां पर समझें अगर नहीं समझ में आ रहे तो प्लीज रिवाइन करके देखिए आपको better way में समझेगा तो बिल्कुल start से करते हैं initially यह हमारा unsorted data set है तो इसमें हम क्या करेंगे हमारा last element को as pivot लेंगे okay yeah so यह है अभी हमारा pivot अब आपको दो pointers रखने हैं दो variables simply initially एक माल लेते हैं आई यह जो है इसका क्या काम है वह हम देखेंगे अभी थोड़ा टाइम में अभी minus 1 अब मैं इंके index को यहां पर लिख दू तो यह 0 1 2 3 4 5 और इसका index 6 so i initially minus 1 है तो somewhat i का value जो है वह इधर है अब आपको यह वाला जो variable है वह looping variable है हमारा जो initially 0 है अब यह का value 0 है यानि जीरो इंडेक्स से लेके पूरा pivot तक नहीं pivot से पहले वाले element जो है यह यह वाला variable जो है वह loop अब हम करने क्या वाले हैं बहुत है सिंपल सा लॉजिक है हमें क्या करना है ग्यांस से सुनियेगा अगें बोल रहा हूं रुल जिरो फॉर कि इनिशली जो भी है तो यहां पर जारत ऊद्जिशन में जोभी element जाद पॉजिशन में जो हिल्यमेंट है अगर वह element अगर वह element आपके फिवेट से छोटा है अगर वह element आपके पवेट से छोटा है इस डेटा सेकाव नायाउ eng це 연 यह तो अगर जेत पोजिशन वाला एलिमेंट पिवेट से छोटा है तो सबसे पहले तो आपको आई का जो वेलू है उसे एक बढ़ाना है और फिर आई और जेत पोजिशन के एलिमेंट को स्वैप कर देना है फिर उसे रिपीट कर रहा हूं अगर जेत पोजिशन में जो भी एलिमेंट है अगर वो पिवेट से छोटा अभी जे का वेलेट जो है इनिशेली 0 है लूप करेंगे हम तो पहले 0 होगा फिर 1 होगा फिर 2 होगा फिर 3 होगा का 40 का 5 होगा मैं अगने बोल रहा हूँ यह वो यहां सिक्स तल् политtext रहें सिक्ससे पहले वाले म musi लटल मर पिजम अमारा लास्ट लिम्ट इस थे पहले त्लक हमारा जाए के value range जेका value का रहें 0 से लेके पिवेट से एक पहले तलक लास्ट लेक्त से पहले तलक अब इंडरेशन में हर बार हमें क्या देखना है कि जेट position में जो भी element है अगर वो पिवेट से छोटा है पहले हम आई का value बढ़ाएंगे आतालों हम इंक्रीमेंट करेंगे बाइवन और फिर क्कात करेंगे इसी औरमाि आत पोजिशन और जी संगर जो यह पापस क्या करेंगे स्था पेके करेंगे वह करके देखते तो पहले करें इसमें लिखने के बज़िए सब्सक्राय defended कि-0 है तब er of 0 यह इंए można ऑन ऩchos गिद्टेफिनिट्ली में जो भी हमारा लेमें थे वह क्या है लैसर ते व फैस्ट है अब से मतलब है अब है का वेलिव मैं ता तो अभी इसको साथ प्लस उन करोगा तो i क्या हो जाएगा definitely 0 हो जाएगा अभी j का value भी currently क्या है 0 ही है okay so अब 0 है अब दोनों ही एक ही position को point कर रहें तो यह हम swap करेंगे तो 9 ही रहने वाला है क्योंकि i का value भी 0 है j का value भी 0 है so r of i b 9 है r of j b 9 है so in that case 9 ही इधर रहने वाला है okay अब j का value जो है क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा क्योंकि जो है हमारा looping variable है remember i का value सिर्फ तभी बढ़ेगा जब आपका जो भी जए पोजिशन वाला element है अगर वो lesser than pivot है ओके तभी otherwise ने अब जे का value आया 1 अब सेवी चीज़ हम यह first iteration था हमारा यहां पर पेपेट अभी अभी भी हमारा क्या है 14 ही है so 5 lesser than 14 or not definitely 5 जो है वो क्या है lesser than 14 है okay so अब हम again क्या करेंगे पहले i का value बढ़ाएंगे और फिर हम क्या करेंगे swap करेंगे i और j position वाले elements को तो अभी i का value अभी यहां पर increase होने के बाद क्या है 0 था अभी हम उसको बढ़ा देंगी तो i का value क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा j भी अभी क्या है 1 ही है तो anyway आप देखेंगे तो यहां पर i और j दोनों का value 1 है तो swap करने पर भी क्या आने वाला है उस position में 5 ही रहने वाला है air of i as well as air of j मैं आपको यह programming के perspective से संजा रहा हूं और नॉर्मली अगर मैं sum करूंगा तो मैं बोलोंगा भी नहीं चोटा है तो anyway हम आगे बढ़ते हम वैसा कर सकते कि चलो 14 पे वैट है तो उसे चोटे सारे elements इस तरफ उसे बड़े सारे elements इस तरफ मैं वैसे भी लिख सकता हूं बट मैं इसको आपको इतने डिटेलिंग में इसलिए वता रहा हूं क्योंकि हम इसी लॉब्जिक से प्रोग्राम लिखने वाले और प्रोग्रामिंग में यह चोटी-चोटी से दिल मेंटर करती है कोड में सब्सक्राइब करने के बाद भी क्या होने वाला है अब अब आई का वेल्लों क्या है अब थर्ड इट्रेशन में जब हम आगे बढ़ेंगे सब्सक्राइब अब आप अगर आप देखेंगे तो क्या है वह थ्री नहीं 27 ओके अब 27 लेस्टर दें पेवेट है क्या नहीं है आपको कुछ नहीं करना यहां पर आपको आई का वेल्लों ना बढ़ाना है ना स्वेपिंग करनी है आपको सीड़ा आगे बढ़ना है अब हमारे फॉर्थ इ देखेंगा इट विल भी 3 अभी एर एट 3 थाड़ पोजिशन में आप देखिए क्या एलिमेंट है 3 है इस त्री यह जो 3 है पिवेट से चोटा है तो डेफिनेटल यह चोटा है तो हमें पहले क्या करना होगा हमें आई का वेलो जो पहले क्या था वन उसको हमें इंक्रीज क पहले हर आप में ओधिसेट पहले क्सी आई क्या हो जाएा तो अब हमें क्या करना है यहाइं पोसिशन में जो पोसिशन में उन्हें आपस प्ल सersonaire करने तो इन दोनों को हम आपस में स्वेप करतेंगे तो मैं दर एक पिर से च्छुटा सा एरेड ट्रॉ करता हूं सेम का इधर आजाएगा 27 इधर आ जाएगा और वाकिसाब ऐसेटिस 20 एट और हमारा पेवेट 14 कि आप सो अब हमें यह वाले अरे को रेफल करना है कि कि अधिए अभी हम हमारा यह की था था घ्री अब हम आगे बढ़ बादें या नेक्ट की यह फोया ऑफ प्वार ए एक अप्वालन होता है झтовुरू हमेशना यह डिन रही रहनạt है सौटिंग के किसमें सब हमारा एर एट 4 क्या है 20 है सो क्या 20 लेसर है पिवेट से डेफिनेटली नहीं है सो हमें कुछ नहीं करना आगे बढ़ेंगे आई का वेलू लास्ट रिटरेशन में तूता याद रखेगा अभी लिए नेक्स ट्रेशन में जे का वेलू जो हो जाएगा 5 वह जाएगा अभी एड़ फाइव है एट है कि एट लेसर दें पेवेट यह एट इस इस लेसर देन पिवेट आपकर ना होगा पहले I को इंग्रेस करना होगा सो आई क्या है हमारा भी 3 सो आई जो है वह सब्सक्राइ which will be what three अब हमें क्या करना है इस थोड पॉजिशन याणे यह हमारा आइप पोजिशन है अभी हमारा जे यहाँ पर है क्योंकि यह हमारा five न्लिया कॉछ five five ऐसे भी दिखा सकते हो, just to make it more simple, yeah, so, अब हम swap कर देंगे इन्हें, तो यह क्या बन जाएगा, हमारा नया array जो है, वो क्या बन जाएगा, so, it's 9, 5, 3, अब 27 के जगा आएगा, हमारा 8, 20 है, as it is अपने जग़, और 8 के जग़ क्या आज जाएगा, 27, और यहाँ पर हमारा 14, so, अब जैसे कि मैंने कहा था, अब जे जो है, वो कहां से कहां तलग चलने वाला है, मैंने पहले बोला था, हमारा looping variable है, pivot से एक पहले वाले प्लेस तलग चलने बाला है, so, the iterations यहीं खतम हो गया, अब pivot से पहले तलग हम पहुंच चुके, तो सब हो चुका है, अब हमें क्या करना है, यह loop से निकलने के बाद आपको एक और swapping करनी है, अभी currently, आई का दल जो है, वो क्या है, यह, यह, यानि 3 है, बरबर, so, यह 5 लिख लेता, so, अभी simply आपको इतना याद रखना है, अभी आपको क्या करना है, जो भी आपका pivot का इंडेक्स है, जो की इस case में, last इंडेक्स है, इने 6 है, आपको इन दोनों का आपस में क्या करना है, swap करना है, that's it, so, यहाँ पे i plus 1, जो है, वो क्या है, 4 है, so, यहने 4, air at 4, कौन है element, 20, और यह हमारा last index है, pivot का index क्या है, हमारा 6, तो आप यह भी बोल सकते हो, हाई element, last element का index ही बोल सकते हो, क्या है, हमारा pivot जो है, वो last element है होने वाला है, code करते वाग, मैं यह से high refer करूँगा, उतलब, variable के तोर पे, anyway, वह हम coding पार्ट में देखेंगे, so, air at 6, क्या है, हमारा pivot, यहने 14, इन दोनों का आपस में, interchange करना है, 14 यहाँ पर, और 20 यहाँ पर, so, अब मैं इसमें चेंज करके दिखा रहता हूं, so, यहाँ पर यह 14 कुछ ऐसा हो जाएगा, और 20 कुछ ऐसा हो जाएगा, अब यह वो चीज है, जो मैंने आपको थोड़े टाइम पहले, एक्जामपल में लिखके लिखाया था, so, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, so, 14 को, जो हमारा pivot था, उसको उसका place मिल चुका है, यह अगर हम इसे sorted area अगर हम मान ले, हम अगर इसे sorted area मान ले, जो कि अभी है नहीं, आगे हो जाएगा, अगर हम इसे sorted area मान ले, so, यह हमारा pivot है, pivot जो है, वो अपने सही position में आ चुका है, इसके पहले के elements हो सकता है unsorted हो, इसके बात के elements हो सकता है unsorted हो, but pivot अपने side position में, इसके पहले के elements को अगर आफ sort भी करेंगे, तो इन ही 4 position में अपना place बदलेंगे, ये लोग को भी अगर आप बात के जो elements इने भी अगर आफ sort करोगे, तो इन ही positions में अपना place बदलेंगे, अगर unsorted हुए तो, sorted है तो either case रहेंगे, पर pivot अपना place नहीं बतलेगा, उसको sorted array में अपना place मिल चुका है, अब भी तलग हमने जो भी procedure किया, यह सिर्फ एक step था, अब आपको same logic, again and again, यह left half और यह right half पे लगाना है, अब भी हमने जो किया, मतलब अभी हमने इसके लिए किया, हमारा पूरे unsorted array के लिए, अब हम same चीज किसके लिए करेंगे, हमारे left half के लिए, तो in that case यह हमारा pivot होगा, और right half के लिए करेंगे, तो in that case 20 हमारा pivot होगा, same logic, आपको again and again लगाना है, मैं first attempt वाला जो first iteration वाला था, इसको मैंने पूरा detail में लिखके लिखा है, क्योंकि यह first था, अब next जो है, मैं directly यहां पे solve करूँगा, steps अपने दिमाग वे रख लिए, बहुत ही simple है, आपको सिर्फ pivot as last element लेना है, steps याद रहेंगे, तो आप code भी अच्छे से कर पाऊगे, फ जो भी भी आपका, जेत element, जो भी आपका, जेत index में जो भी element होगा, माल लीजिए आपका ससा बैरे का नाम air है, so उस air के जेत position में जो भी element है, अगर वो pivot से छोटा है, तो आपको क्या करना है, stopping करना है, पर उसके पहने आपको आई का वेलो बढ़ाना है, आई का वेलो increment करन है, अगर आपका pivot, जेत position में जो element है, air के जेत position में जो element है, अगर वो pivot से छोटा नहीं है, बढ़ा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, बस इतना तर चीज दियाना में रखिए, फिर ये loop खता होने के बाद, एक swap आपको perform करना है, जो कि क्या होगा, last याने pivot का index, और i plus one index के बीच में, तो ये मैंने अभी इसके लिए किया है, तो इसके बाद में आपको same set of steps, left half और right half में करना है, फिर again उसके भी जो left half और right half आएंगे, अभी इसमें जब आप perform करेंगे, तो यहाँ पर pivot क्या होगा, आपका 8, तो इस 8 को सही position मिल जाएगा, 8 को सही position मिल जाएगा, तो उसके left half और उसके right half पर again आप same procedure follow करेंगे, यही partitioning का, जो हम कर रहे है, pivot के basis पे, तो यही कुछ recursion का logic है, जो कि मैंने आपको last video में भी बताया था, more sort के, कि हम एक ही function को again and again उसमें से ही call करने वाले हैं, तो यहाँ पर भी वही होने वाला है, left half को sort करने के लिए, by quick sort, ह हम again इसके उपर same way logic apply कर रहे हैं, तो basically हम इस logic को एक function में लिखेंगे, और again and again हम same function को call करने वाले हैं, on the left half and right half, जैसे हमने मर sort में किया था, वैसे, इसमें काफी कुछ मर sort से similar होने के वज़े से मैं आपको इसलिए again and again बोलूँगा, कि आप मर sort को एक बार देख लीजे, recursion क काफी detail में मैंने वहां explain किया हुआ है, तो अगर आपको recursion में कोई भी doubt है, please refer that, shortly बोलूँ, तो recursion एक ऐसा logic है, जोसके अंदर हम क्या करते हैं, एक function से ही, यह बोल सकते हो कि हम एक ही function को again and again call करते हैं, sometimes उस function के बाहर, but again and again उस function को हम call करते हैं, और फिर सारे functions के जो result है, उ मैं सिधा solve करूँगा, तो आपको कोई भी doubt है, पहले यह steps अपने दिमाग में बिठा लीजी, कहीं note कर लीजी, उसके बाद में लेकिए, यहां पर मैंने यह logic लेकिया, जो मैं आपको बीच समझा रहा था, एक छोटे से summarize way में बोलू, हमारा loop है, जिसका variable है, जो कि कहां से क pivot वाले element का index है, तो यह जो हमारा loop है, जिरो से लेके pivot वाले index से एक पहने, pivot वाले element के index से एक पहने तला चलेगा, तो अब हम क्या करेंगे, every time हम चेक करेंगे, कि J position में जो भी element है, air का, जो कि हमारा array होने वाला है, क्या वो lesser than equal to pivot है, अगर वो है, तो हमें i plus one करना है, i is equals to i plus one, और फिर क्या करना है, air of i में air of j डाल देना है, और air of j में air of i डाल देना है, यह swapping हुआ है, तो यह पूरा यह loop जब तक चलेगा, अगर यह condition से इससा हो रहा है, तो यह होगा, otherwise कुछ नहीं होगा, अगर मतलब element जो है, position वाला element is greater रहा, तो कुछ नहीं होगा, अब य खतम होने के बाद, एक swapping जो है, वो होने वाला है, किसके बीच में air of i plus one में air of high का element जो है, वो आ जाएगा, और air of high, मतलब high जो ही index है, मतलब last index जो है, बेसिकली, वहाँ पे क्या जाएगा, i plus one वाला element है, i plus one के index में जो element है, वो आ जाएगा, that's it, so अब हम इसका पूरा step by step करके देखते, already मैंने यहाँ पे इसका, यहाँ तलका करके दिखा दिये, so यह जो था हमारा, अभी हमने last step में देखा, कि 14 जो था pivot था, और वो अपना sorted array में, पूरे proper place में आ चुका है, same set of step, अब हमें किसमें करना है, इसमें करना है, left half में, और east में, right half में, so अब हम चल है, 9, 5, 3, और 8, और इसमें हमारा pivot जो है, वो है, 8, और यहाँ पर, RHS में, sorry, right half में, 27 और 20 है, तो यह वाले पार्ट को हम बार में देखेंगे, पहले हम यह वाले को पुरा यह कर लेते हैं, explore कर लेते हैं, same चीज, यह pivot है, यहाँ पर index लिख लेता हम, 0, 1, 2, 3, high जो है, य यहाँ पर step सभी पूरा लिख लेने वाला हूं, मैं सीधा, sorting करके, answer, sorted वाला part है, वो लिखोँगा, so now see, 8 pivot है, अब हम, same चीज, initially हमारा I का बलू, जो है, वो क्या रहने वाला है, minus बल रहने वाले, J, 0 है, iterate करेंगे, so, 0th position में क्या है, 9 है, जो की pivot से छोटा है, क्या, definitely, न pivot है, तो हमें क्या करना होगा, I का बलू, जो की पहने इदर, minus 1 था, उस वामें एक से बढ़ाना होगा, तो I का बलू क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, okay, so, I का बलू, 0 हो जाएगा, J का बलू, 1 है, तो यह दोना आपस में swap हो जाएगे, तो इदर क्या बनेगा हमारा, 5, औ यहाँ पर क्या हो जाएगा, 9, आपस में swap हो जाएगा, अब यहाँ पर, next iteration में, J का बलू, जो है, वो क्या हो जाएगा, 2, तो second position में कौन सा element है, 3, 3 is lesser than, is 3 less than pivot, so, yes, 3 is less than pivot, so, हमें क्या करना होगा, I का बलू, जो कि पहले क्या था, अभी 0 था, उसका हमें एक और बढ़ा या, first index में, first index में है, हमारा 9, जो है, वो अभी हमारे second position को point कर रहा है, so, हम इन दोनों का आपस में अभी क्या कर देंगे, swap कर देंगे, तो swap करने पर हमारा क्या हो जाएगा, भी यहाँ पर, सारे steps के arrays लिख रहा हूँ, क्योंकि पूरा step by step explanation लिखेंगे, तो काफी बढ़ा होगा, so, 5, और यहाँ पर हमारा 3 और 9 आपस में step हो जाएगा, 3, 9 और 8, so, अब हम यहाँ तलग हमारा j आ चुका है, तो definitely high से एक पहले वाले index तक आ चुका है, so, अब हमारे पास यह last का जो एक step है, क्योंकि यह loop तो खतम हो चुका है, so, अब हम यह वाला step करेंगे, हम क्या करेंगे, i plus 1 तो वाले index और high position, याने जो हमारा pivot का index, जो कि यह है, high याने क्या हमारा pivot का index, तो जो कि basically आप बोल सकते हो, यहाँ पर इस case में 0, 1, 2, 3, so, high याने हमारा pivot का index, याने यह जो है, यह हमारा high है, i जो है, अगर आप देखेंगे, so, i जो है, lastly हमारा क्या था, 1, so, i plus 1, याने क्या हमारा 2, so, यह हमारा i plus 1, इन दोनों index के elements को हम आपस में क्या करने वाले है, swap करने वाले, यह line में वही लिखा हुआ है, air, याने हमारा swap barrier, array जो भी है, उसके i plus 1th position में हमें i को set करना है, अब अगर आप यहां पर ध्यान से देखेंगे, so, 8 हमारा pivot था, अब यह अपने sorted सा बैरे में एकदम correct position में आ चुका है, okay, so, अब 8 जो है, अपने सही position में है, so, इसका LHS यह है, इसका RHS यह है, so, again, same procedure को क्या करने वाले, LHS में apply करने वाले है, so, now, see, अब हम same, जैसे कि मै पर देख रहें, यह पूरा function, क्योंकि हम अगेन अगेन इसे left half और right half में call करने वाले, तो, यह basic है हमारा partition का function है, मतलब, वो logic जिसके मदद से हम हमारे pivot को, pivot के basis पर left half और right half बनाते है, तो, इसे हम again and again call करने वाले है, right, तो, यह जो है, यह हमारा recursive function होने वाले है, यह हम ज left half और right half पर है, so, अगर कुछ भी doubt आ रहा है, तो, हम code में देखेंगे, फिलाल तो, आप यह concept को समझने में ध्यान देजे, so, अब यह हमारा left half है, तो, यह हमारा क्या होगा, pivot होगा, यह हमारा high है, और यह हमारा low है, whatever, so, अब, same logic, i जो है, starting में क्या होने वाले है, minus 1, j ज जो हो, कहां से कहा तलग चलेगा, 0 से लेके, high तक, high से मेरा मतलब यह high है, तो, obviously, इससे एक कम, यानि, 0 तलग की चलेगा, यहां से start होगा, यहां पर कतम होगा, सिर्फ एक iteration होने बाले है, अब इस iteration में हम यह चेक करेंगे, क्या चेक करेंगे, यह j का value 0 है, तो, hair of j, यानि j position में, जो element है, क्या, वो lesser than payment है, तो, 5 is not less than 3, ओके, सो, यहां पर, definitely, यह वाला condition जो है, इस iteration नहीं होगा, सो, कोई भी swapping वगरा, नहीं होने वाला, सो, अब हम सिधा यह slope से बाहर आ जाएंगे, क्योंकि, हमारा j का, जो range है, वो खत्न हो चुका है, यहां पर एक बार, जो ह जो है, वो किस के बराबर है, error of 0 के बराबर है, यह हमारा error मान लेते हैं, left half को, बरबर, तो हम क्या करने वाले हैं, I plus 1 जो है, हमारा 0th position के बराबर है, high जो है, वो anyway हमारे pivot का index होता है, so, high जो है, हमारा क्या है, 1 है, हम इन दोनों का आपस में swap कर देंगे, याने 3 और 5 जो ह कुछ इस तरह से लिखेगा, मैं लिख लेता हूँ, ओके, so, यहां पर यह कुछ ऐसा, अब जो logic मैंने यहां पर बोला, same to same logic, यहां पर भी apply होता है, so, मैं इसे repeat नहीं करूँगा, आपको पता है, यह 0th index है, यह 1st index है, I want कि आप इसे खुद अपने दिमाग से dry run करेंगे, और आप इसको, same way में अगर distribute करेंगे, तो आपको प 20 और यहां 27, यह 20 हमारा pivot था, by the way, जो कि यहां पर आने वाला है, और यहां in this case, 3 हमारा pivot था, जो कि यहां पर आचुका है, so, अब यहां पर अगर आप चेक करेंगे, तो यह आपर pivot है, जो कि sorted सा बारे में अपने correct position में आ चुका है, in the same manner यह भी pivot है, sorted सा बारे में अपने correct position में आ चुका है यह, अब हम basically क्या करते है, pivot से पहले का जो है, pivot, मतलब load से लेके pivot से पहले तलग जो भी है, pivot का position minus 1 तलग जो भी है, यह होता है हमारा left half, इसके उपर हम quickshot का logic again call करते है, in the same manner, pivot plus 1 से लेके, last element जो भी होता है, हाई जो होता है, हम उसके उपर again क्या करते है, quickshot and logic call करते है, तो यहां यह हमारा pivot है, इसके panel कुछ भी नहीं है, हमारा left half कुछ भी नहीं है, okay, so यह वाला section पर quickshot anyway, हम call भी नहीं करने वाले, सब यह वाला section है, call होगा तब भी कुछ नहीं होने वाले, यह वाले section के उपर हम क्या करेंगे, quickshot call करेंगे, तो अभी यहां प और हम एक base condition लगाने वाले हैं, क्या base condition होएगा, कि अगर load जो है, वो high से कम है, तो ही आपको आगे process करने हैं, जैसे हमने more sort के case में लगाया था, एक base condition, length less than equals, अगर length जो है वो 1 से जादा है, तो ही आपको processing करना है, वैसा ही कुछ यहां पर भी होने वाला है, so coding के कुछ- confusing लग सकता है, बट जब हम code करेंगे, तो आपको better way में हो समझ में हो जाएगा, clear हो जाएगा, तो basically अगर आप यहां पर देखेंगे, so जब मैं इसे call करूंगा quick sort, इसका lower index क्या होने वाला है, क्योंकि यह हमारा 0-3 index है, pivot का, तो इसका lower index क्या होने वाला है, 1 होने वाला है, और इसका higher index भी क्या होने वाला है, 1 ही होने वाला है, क्योंकि अखेला element है, right, so इसे लिए जब हम इसके ओपर quick sort call करेंगे, तो lower high दोनों क्या होने वाले, बराबर होने वाले, पर हमारा वहाँ पे condition लगा होगा, क्या, कि if low is less than equals to high, less than high, तब भी आपका condition, मतलब आपका जाएगा, in the same way, यहाँ पर भी वह यह चीज़ है, क्योंकि यह जो है, यह हमारा जरुक पोजिशन में, यह हमारा pivot है, sorted सा बैरे में इसने अपना position कायम कर लिया है, तो anyway, यहाँ इस वाले के उपर हम quick sort का logic call करेंगे, same चीज़, यहाँ पर भी इसका lower high दोनों का value जो है, व यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे, यहाँ पर यह 9 जो है, इसके उपर भी quick sort का logic जो है, वो call होगा, बट same चीज़, जब हम इस पर, जैसे कि अभी मैंने बोला, कि जब हम quick sort वाले logic को call करेंगे, हमें दो parameter देना है, lower high, so अब यहाँ पर इसके उपर जो हम quick sort वाला function call करे होगा, low का value जो है, वो क्या होएगा, यहाँ पर, यहाँ पर pivot 2 है, तो 2 plus 1, यानि 3, और high का value भी है, 3 ही है, मतलब lower high दोनों का value हो क्या है, same है, अब इसके चलते क्या हो जाएगा, again, वो base condition जो है, वो satisfy नहीं होगा, क्यों कि वहाँ पर lower high दोनों equal होगे, जब कि base condition क्या कहता है, low should be less than high, okay, so, while base condition वाला part में आपने लिखा नहीं है, to keep it less complicated, अगर आपको यहाँ के section में कुछ भी डाउट है, हम anyway, जब code करेंगे, सो यह बहुत ज़्यादा clarify हो जाएगा, मैं वहाँ पर represent करके आपको यह चीज़ बता दोगा, so, I hope, आपको quick sort का logic जो है, वो प्रियर हो login, so, यह इसका average और best case का time complexity, worst case में इसकी time complexity जो है, वो बिग वॉफ N square हो जाती है, जब आपका जो पूरा data है, वो reverse order में sorted हो, मतलब, sorry, मतलब, से बोल सकते हो, पूरी तरह से descending order में, अगर sorted है, stored है आपका data, और आपको ascending order में store करना है, so, in that case, अगर आप pivot को properly नहीं select करते है या ultra direction से select करते हैं, तो तब आपको यह जो है, time complexity जाओ, काफी जाता है, बिग वाफ N square हो जाता है, so, अगर इसका advantage हम बोलें, तो quicksort का सबसे main advantage जहीं है, यह बड़े data sets अगर है, जिसके मिलियन सब data हो, और उने sort करना हो, so, definitely time complexity काम होने के चलते, बड़े data sets के लिए काफी प्रेफरेबल है, वहीं, अगर आप इसके disadvantages बोले, so, same चीज, छोटे data sets के लिए प्रेफरेबल जादा नहीं है, आज तो अतना अच्छा परफरम नहीं करता, and moreover, एक और disadvantage यह है, कि कभी यह जो अपने worst case में, यह क्या लेता है, बिग वाफ N square और नाइम गम लेता है, which is very high So, that's it, let's switch to the coding part, और अब हम code का फुरा flow देखेंगे, So, hi guys, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, हम python के channel ideally में आ चुके हैं, और अब हम quicksort को practically implement करके देखने वाले हैं, So, अगर आपने theory part नहीं देखा है, so I will definitely highly recommend कि आप जाके पहने theory part समझ लीचे, क्योंकि theory में हमने जो logic देखा है, हम बिल्कुल same logic implement करने वाले है practical में, So, अगर आपने theory अच्छे से go through किया है, तो आपको practical समझने में काफी clear understanding होगी, और एक और जीज, अपर theory practical में में उतना ज़्यदा detail में नहीं जाओंगा, Means, मैंने जो कुछ भी बताना था हो, मैंने आपको theory में काफी हथ तक अच्छे से समझा दिया है, So, I will be trying to wrapping it up fast, So, but yeah, कुछ अगर extra additional part है तो से हम definitely अच्छे से cover करेंगे विदे प्रैक्टिकल सेक्षिन, So, without any delay, let's start, यहां हम फाइल को सेफ कर देते हैं, File, Save As, यहां पर मैंच सेलेक कर लोगा folder और यहां पर मैं नाम दे देत रहा हूँ, कुछ भी नाम आप दे सकते हो, मैंने दिया, कुछ विक सॉट, ओकि वहां पाइटिंग फाइल हैं हमने सेफ कर दिया, So, as you can see, उपर हमारा जो फाइल का नाम है, वो चेंज हो चुका है, क्विक सॉट डॉट पी वाय हो चुका है, So, पहले तो अब हम क्या करने वाले है, method बनाने वाले हैं, क्विक सॉट के नाम का, So, let's start, so def, पहले हमारे function को लिखने के लिए, जो हम python में syntax करते हैं, पहले तो def, फिर आपको नाम देना है function का कुछ भी दे सकते हो, मैंने देता हो, क्विक सॉट, अब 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 आप्योस सी बात है, हमें यहां पर पुछ परामेटर की requirement होगी, सबसे पहला जो है, वो क्या होने वाला है यहां पर वो data set जिसे हमें sort करना है, So, मैं represent करने के लिए एक variable use कर रहा हूं, data means वो वाला data set जिससे मुझे क्या करना है, Now, अब मुझे मैंने आपको जब theory के लास्ट आले पार्ट में introduction देते वाग कहा था कि हमें basic check लगाने वाले, क्योंकि यह recursion के basis पर काम करता है, तो यहां पर एक based condition लगेगा, जहां पर कि मुझे lower high, lower index और higher index की requirement होगी, So, यहां पर मैं उससे भी as parameter ले लेता हूं, यहां पर आपके दिमाग में एक thought आ सकता है कि मैं यहां पर जो data set pass कर रहा हूं, मैं उसका lower index और उसका higher index इन दोनों को pass क्यों कर रहा हूं, So, अगर मैं low इन मतलब जो lower index और higher index है उसका value नहीं भी pass करूं तब भी यह fine है, So, absolutely हां पर यहां पर हमें इसकी requirement है, So, क्यों है इसे हमें बाद में जब आपको diagramatically समझाओंगा यह code का verification दोगा, तब मैं आपको यह चीज़ बताऊंगा कि यहां पर हमें lower high क्यों पास कर रहा है, क्योंकि exactly more sort के जैसा नहीं, more sort से थोड़ा differently यह काम कर रहा है, So, जो भी पूरा scenario है हम इसे पूरा examples के साथ बाद में समझेंगे, तो फिलाल के लिए तो आप इतना रहान रखेंगे हमें quick sort के function में lowest index और highest index दोलों लेना है, अब simple सा logic है, हमें क्या करना है, condition check करना है, कि अगर if हमारा low जो है, वो क्या है, lesser है किसे हमारे high से याने, हमारा lower index is less than our higher index, तो ही हमें क्या करना है, procedure करना है, Okay, so, तभी हम क्या करने वाले हैं, हमारा pivot निकालने वाले हैं, और जो भी हमारा partition का पूरा ये था, वो सब कुछ हम करने वाले हैं, Okay, so, यहाँ पर मेरी naming mistake हो गई है, यहाँ पर LOO हो चुपा है, एक और में cancel करना है, अब low is less than है, अब मैंने आपको board में समझाते हैं, अब बताया था कि जब हमारा low जो है, हमारा lower index से हमारे data set का, वो जब high से कम रहेगा, तो ही हमें quickshot का पूरा procedure जो है, वो follow करना है, so, वो जो partition वाला part है, उसके लिए में पुरा एक अलगसा function बनाऊंगा, उसके अंदर पूरा partition का logic लिखा रहेगा, और पेवेट के basis में जो भी partition करना है, या arrangement करना है, वो उसमें लिखा रहेगा, तो फिलाल हमें बस इतना याद रखना है, कि अगर हमारा low जो है, वो high से कम है, so, हमें पहले तो पिवेट का correct position निकालना है, और उस position से पहले के जितने भी, मतलब जो पुरा left half है, उससे भी हमें quicksort में again call करना है, और उसके बात का जो भी portion है, मतलब जो right half है, उससे भी again हमें किस में करना है, quicksort में करना है, मतलब quicksort वाला जो हमारा यह जो function है, इसे हमें again call करना है, left half और right half पे, and that left half and right half are decided by pivot value का correct position, pivot तो हमारा last element होता है, पर pivot का जो correct position है, जहापे pivot place होगा, original position जो होगा sorted array में, जो कि हम निकालते हैं, तो उसका logic में partition नाम के function में लिखने वाला हो, और उसका जो correct position होगा, जिस position में pivot place होगा, उसके पहले का जो भी है, वो left half और उसके बात का जो भी है, वो right half, उन दोनों को हमें recursively किस में call करना है, quicksort में call करना है, तो लिख के बताता हूं ता कि आपको better समझ में है, so let's write it, so यहाँ पर हमें आ जोते हैं, next line पे, पाई will be equal to partition, यह पार्टिशन नाम का जो function है, यह भी तीन parameters लेगा, data, high and low, अब तलग मैंने यह function नहीं बनाया है, so जब मैं बनाऊंगा तब मैं इसे detail में explain करूंगा, फिलाल के लिए तो मैं इतना बता रहा हूं कि यह जो partition function है, यह आपको value return करने वाला है, जो कि क्या होने वाला है, यह पाई नाम के variable में store होने वाला है, यह value जो है, वो कौन सी value होने वाली है, आपका जो pivot है, उसके correct position की value होने वाली है, आपके data set के अंदर, आपको जैसे प अंदर pivot का जो correct position निकालने का जो पूरा logic है, और swapping का जो logic है, वो partition नाम के function में लिखा हुआ है, और partition नाम का function अपतलग में बनाया नहीं है, जब बनाऊंगा, अब इसके बाद में बनाऊंगा, उससे तब हम देखेंगे, वो partition नाम का function pivot का correct position निकालेगा, pivot को data set के अंदर साथ में correct position में place भी करेगा, और साथ में pivot का जो position है वो return करेगा, जिसे हम यहां पर पाइनाम के variable में store करें, now the question arise is, कि हमें यहां पर pivot की जरूरत ही क्या है, pivot के position की जरूरत क्या है, so हमें यहां पर pivot की position की requirement इसलिए है, क्योंकि see, अब ही यह हमारा main function है, quickshot का, अब ही मैं य now the question is, हमारी requirement क्या है, कि हम वहारा pivot है उसके पहले का portion, यानने जो हमारा left half है, उसको भी हम यह quickshot में call करें, आर जो हमारा right half है, उसको भी हम यह quickshot में call करें, यह हमारी main requirement है, इसलिए हमें यहां पर pivot की position की requirement है, so जब हम庝े pivot का position मिलेगा, तो हम उसके basis पे हमारा left half और right half, ज कब तलक जब तलक की हमारा लो जो है वो हाई से क्या है कम है ओके नव वन मोर तिंग इससे पहले कि मैं आगे बढ़ू मैं चीज़े क्लियर कर देना चाहता हूं यहाँ पर लो और हाई जो है यह पास करना ज़रूरी है क्योंकि अभी हमें यहाँ पर जो पिवेट का पोजिश है यहांने 4,5 और पर जो 6 है उगे तो जो है वह नाव यहां पर अगर आप मोर सट का वीडियो देखी होंगे तो वहां पर हम आपक्शुली में हमारे डेटासेट जो होता था उसको हम क्या करते थे परिशन करते थे हमारे डेटासेट में से एक पर्रिकलर साइज या पर्टिकुलर वेल्यूस को निकाल के एक नया डेटा सेट बनाते थे और फिर उस डेटा सेट पर हम अगेन हमारा लॉजिक जो है कॉल करते थे यहां वैसा नहीं है यहां पर हमारा जो डेटासेट है वो constant रहने वाला है याने हमारे डेटा के अंदर कोई बदलाब नहीं है ओके यहाँ पर डेटा जो है वो कभी चेंज नहीं होगा चेंज क्या होने वाले लोवर हाई सो हमारा जो सबसेट पोर्शन है इसे अभी मुझे अभी लेफ्टाफ के लिए मुझे चाहिए कि वैसे जिरो से लेके टू तलग का डेटा दूं लेफ्टाफ को तो उसके लिए मै लोग का वेल्यू जीरो दूंगा तो बोलने का मतलब यह है कि पार्टीशन तो हम मतलब काम बुरा वही उसी तरीके से करने वाला है यहाँ पर हम एक्शेली में जो हमारा स्लाइसिंग ऑपरेटर यूज करके हमारे लिस्ट को हम पार्टीशन नहीं कर रहे हम अलग डेटा स के अंदर सब पोर्शन डिनोट करने के लिए लोग और हाई वाले इंडेक्स को यूज करने एक बार मैं एक एक्जामपल लिख लेता हूं आगे के लाइन लिख लेता हूं तो यह क्लियर हो जाएगा तो नवसी अभी मुझे पाई के अंदर क्या है मेरा जो करेंट मैंने मे लिखना है आपको के अंदर अभी अभी मैं यहां पर एक स्लाइसिंग अगर आपने मर्स देखा होगा तो मैं क्या करता था स्लाइसिंग ऑपरेटर से पूरे डेटासेट में से 0 से लेगे जो भी मेरा लो या फिर जो भी मेरा जिस पोजिशन तलग मुझी चाहिए तो जैस बिक है ऐसर देना अब यहां पर हमारा डेटा आगए आघा है एदर हमारा होने वाला है यहां मारे हुजिचन पहले तक रिमेंबर लेफट में बात हो लिए यहां पर हमेशा हम यह भी नहीं बोल सकते कि जिरू ही हमारा लो होने वाला है क्योंकि हम अलग लिस्ट के अंदर अलग-अलग लो पोजीशन भी हो सकते हैं यह सब मैं आपको diagramatically समझाने वाला हूं don't at all worry अब यहां पर एक और चीज़ में कर देता हूं यहां पर पहले हाई और फिर लो तो convention में थोड़ा issue आ सकता है मतलब थोड़ा समझने में दिक्कत हो सकती है इसलिए मैं यहां से इसको हटा देता हूं और यहां पर हाई लिखता हूं हो जाएगा रहा है अब लिखने वाला है और अब समें यां यहां पर हमें क्या होने वाला है आप यहां पर क्या देना है सबसे पहले तो मुझे लो स्पेसिफाई करने अब यहां पर लो क्या होने वाले देखो मैं राइट हाफ की बात कर रहा हूं याने पिवेट के पोजिशन के बाद वाले जो एलिमेंट से उनकी तो वह डेफिनेटली कहां से शुरू होने वाले हैं पिवेट का जो भी करण्ट पोजिशन है जो कि हमारे पाई नाम के वेरिएवल में स्टोर्ड है राइट सो पाई प्लस वन यहां से लेकिए कहां तलक हाई तलक जो भी हमारा करण्ट हाई है वहां तलक ओके सो लो से लेकिए पिवेट के पोजिशन से पहले तलक जितने भी elements है वो हमारे left half है जिसके उपर हम quicksort call करने वाले हैं फिर उसके बाद में pivot की बाद वाले element यहाने pi plus one वहां से लेके high तलब जितने भी elements है यहाने data set के जितने भी elements है उन सब पर हम क्या करने वाले है quicksort again call करने वाले है जो कि हमारे right half है ओके सो यहां पर data जो है वो बदलने नहीं वाला है यहां पर हम data के दौर पर हम slicing नहीं करें data set में से हम अलग-अलग data sub data list नहीं create करें जिसे हम merge sort में बना रहे थे तो यहां पर हमारा data set जो है वो एक ही है और as it is है और उसके अंदर ही sorting होने वाली है आप बोल सकते हो कि quick sort में in place sorting होती है यह वाली पार्ट मैंने theory में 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 साउट किया था बताना भूल गया था मैं पिक sort में आपका in place sorting होती है याने आपके data set को आपको partition करने की जरूरत नहीं होती है मतलब dividing एक तरह से होता है बट यहां पर हम सिर्फ indexing के basis पर उचीज कर सकते हैं आपके in place sorting हो जाती है याने आपको data set को डिवाइड करने की जरूरत नहीं होती आप उसके अंदर यह आप जो है sorting कर सकते हैं तो merging वाला पार्ट जो है वह आपे जनरली नहीं आता है ओके सो आगे बढ़ते हैं एक बार मैं से एक डाइग्रमेटिकली समझा देता हूं ताकि जो कुछ भी confusion बागी है वह भी हट जाए पाई को सेफ कर देते पहले कि यहां पर आपको एक डिटा सेट दिख रहा होगा अपने स्क्रीन के उपर इसे मैंने इंडेक्स भी लिख लिए हैं सो अब मैं आगे का पूरा प्रसीजर नहीं बतावा क्योंकि वह मैं पार्टिशन में करने वाला हूं आपका न्यान इक करेक्ट पोजीशन ए वह कुछ यहां पर है इंडेक्स त्री पर है वर अब है क्या इस हमारा पूरा टेटासएट ल armies I aM फंक्षिन जो है वह हमें क्या रिटर्ण कर देगा हमें पिट का करेक्ट पोजिशन जो है वह रिटर्ण करेगा तो यहां पर इस मतलब रसॉटिंग होने के बाद हमारा सबने और हम पर्टिशन में वह लौजी कि लिखने वाले जो कि मैंने अपको बोर्ड में पता चलेगा कि हमारा प्रट करेक्ट पोजिशन क्या है तो पार्टिशन हमें क्या रिटर्ण करने वाला है अब वह इस पाई नाम के बेरियेबल में स्टोर हो जाएगा अभी हम क्विक्सार्ट का पूरा फंक्शन है की हम अगेन काल करने वाल है कि इस पर हमारा लेफट हाप जो कि कहां से वह बहुत लाख होता टो यह वह ब्लाइक पॉर्षं अगेन क्या हुआ है आपका लेफट हाब जिसके ओपर क्विक्शॉर्ट अगेन पार्टिशन होएगा अग पर रिमेंबर हाइका बदल जाएगा हाइका वेलो जब एक विक्साट अगेन कॉल होएगा विच सेम डिटा सेट बट डिफरेंट लो एंड हाइव एल्यूस रिमेंबर अब यहां पर अगेन विक्साट अभी राइट आप जो है राइट आप क्या होने वाला है तो डेफिनि एक विक्साट कॉल करेगा अगेन लो और हाइका वेल्लू जो है फॉर और फाइव लो का वेल्लू होगा फाइव सब्सक्राइब सेम क्यालकुलेशन फिर से चलने वाला है ओके तो इस तिंग्स विल कंटिनियूसली रिपीट अंटिल लो इस लेस देन हाइव तो अब डेटा सेट में सौट करने वाले यानि यह पिवेट है सेवन अब यह अपने करेक्ट पोजिशन में आ जाएगा मरबर फिर वहां पर एट चला जाएगा अभी यहां पर उसके बाद में क्या लेफटाफ और राइटाफ पर अगेन सौटिंग होएगा तो अगेन यह लोग क पर यह सेम रख रहे हमारा डेटा इस ऑल्वेज गई टो बीजिए बट इस गई डिफरेंट लो एंड हाइग तो इस लो और हाइग के वैसिस पर हमेशा लेफटाफ और राइटाफ को क्या अपको करेंगे और वह लेफटाफ और राइटाफ पे भी हमारा जो यह पार्टि का आइडिया हो कि हम क्या कर रहे है इसलिए मैंने बताया तो नाव इट्स टाइम बतोफ ट्विक सट में हमें सिर्फ इतना ही लिखना है अगना इस ता हाइट टाइम टू राइट आवर पार्टिशन फंक्शन से निकलते हैं तो यह नाम आपको बिल्कुल प्रॉपर दली डिया तहां डेटा लोवर हाइट सो चाहे तो डिफरेंट नेम्स यूज कर सकते हो बत्या अगर आप डिफरेंट नेम्स यूज्रेंग आपको फंक्शन के अंदर भी डिफ्रेंट नेमिंग जो आप ली वह उस करना है ओके सब्सक्न कर दिया लिए नाव अब जैसे मैंने यह पाटिशन नाम का जो फंक्शन है क्या करने वाला है खमें एक तो हमने जो लॉजिक हमने बॉर्ड में देखा था किके इसतरह से हम अमारा सॉटिंग करने वाले हैं और उस पिवेट को हम मतलब किस तरह से सा क्रेक्ट पोजिशंट दोड़ने वाले वो पूरा logic जो है इस function में आएगा और साथ में यह function है हमें क्या करने वाला है प्रीट का जो original पोजिशन है वो return करने वाला है ओके सो या तो पहले तो अभी हम start करते हैं जो हमने बॉड में logic लिखा था हूं तो आप यहां पर अलक कर रहा था तो वहां पर यहां आपको हमेशा स्डाटिंग दिरम है यहां हमेशीох मेरा स्टाटिंग वैटने वाले पर का value जो है वो हमेशा 0 नहीं रहने वाल है मैंने अभी आपको इदर दिखाएगे राइठाफ में लो का value जो है वो क्या हो जाएगा 4 और हाई का value जो है क्या हो जाएगा 5 कम I का value होगा initially हर data set के लिए अभी यहाँ पर जिसे कि मैंने आपको बता है कि लो का value जो है वो चेंज होने वाला है जो हम जो भी हमारा जो operation है वो राइठाफ में कर रहे हैं तो राइठाफ के उपर अगर मैं I का value initially minus 1 लूँगा तो हो क्या जाएगा तो जब मेरा J वाला loop चल होगा तो वह हमें नहीं चाहिए क्योंकि अगर आपको logic याद है मैंने बोर्ड में जो बताया उसके हिसाब से हमारा तो यहीं चलता है न कि हम जो है हमारे जो भी जो भी वाले पार्ट को में सौट करने लेफटाफ या राइठाफ उस पर हम क्या करने वाले लो से लेकि यहां भी पार्टिशन में लिखने वाले नाउ अगर यहीं चीज में राइट हाफ में अपलाए करो और मेरा आई का वैलो माइनस वन और मान लेते हैं कि यहां पर हमारा जो भी इंडेक्स है अगर वह पिवेट से मेरा चोटा हुआ तो मैं सिंप्ली क्या करने वाला हूँ पोजिशन और यहां पर यह बाला जो पोजिशन इसके बीच में होगा सो यह थोड़ा जो है हमारा स्ट्रक्चर बिगाड़ लेता है यह डेफिनिटी करेक्ट नहीं है क्योंकि स्वापिंग जो है इन ही दोनों प्लेस के बीच में होना चाहिए बरबर लेक्टाप का अपन अलग सटिंग ओर यहां राइटाप का अरें τη दूनों पर अलग जग मलें मैं पर इन तीनों की बीच में आपस में और इन दोनों की पीच capitalist करते लिए so the whole motive is हमारा जो i का value है वो क्या होना चाहिए हमेशा minus 1 नहीं होना चाहिए वो किसके basis पे decide होना चाहिए हमारे low के basis पे so अगर मेरा low जो है अभी वो 4 है so i का value जो है initially क्या होना चाहिए 3 होना चाहिए याने low minus 1 होना चाहिए फिर जब मैं iterate करूँगा और मैं देखूँगा कि मेरा जो i मेरा j वाला look जो है जब वो चलेगा और मैं तब वहाँ पे देखूँगा कि जो j position वाला element है वो pivot से छोटा है तब मैं मेरे i के value को बढ़ा दूँगा so automatically वो low के बराबर हो जाएगी सो यहाँ पर आपको i का value जो है वो हमेशा क्या देना है i should be equals to low minus 1 ओके तो i का value जो होने वाला है low minus अब क्यों होने हो चाहिए यह अप ही मैंने आपको पूरे detail में बताया है अब हम pivot का value निकाल लेते हैं so pivot will be so pivot will be क्या होगा high position याने last वाले position not last always जो भी आपका high होगा वह वाले position का जो element है वह क्या होने वाला है हमारा pivot so अभी left half के अगर हम बात करें तो left half में high का position क्या होने वाला है 2 तो यहाँ पर यह हो जाएगा pivot और right half में high का position क्या होने वाला है 5 तो यह हो जाएगा आपका pivot after stopping क्या होने वाला है जो भी आपका डेटा सेट है उसके हाइप पोजिशन रहे है तो नहीं हमेशा उसका लास्ट इंडेक्स नहीं है जो भी आप यहाँ पर हाई का वेल्यों दोगी वह होगा तो डेटा यहां और यहां तो यहां सो डेटा एट हाई कि यहां हाई ओके यहां पानिकों सेट कर देते हैं अब अब हमारा चलूप है वह चलने वाला है मैंने बताया था कहां से कहां तलक फॉर या आई सब्सक्राइन यूज कर सकता है मैं पहने यूज कर लिया है है जह हम लेंगे तो फॉर जेंड रेट कि मिनें कहाँ था लो से लेकि हाई सो वहां पर जिरो से चला रहे थे क्योंकि हम अलग अलग पर्टिशन वह देख रहे थे तरह यहां पर हम कहां से लेकिए हाई तलक जोब आपको लोईस्ट इंडेक्स होगा वहां से लेके हाइद अभी मैं हाई पास कर रहा हूं तो डफिनेटल यहां पर रेंज फॉंक्शन यूज़ा है तो हाइज से एक कम बेलू आपका वैव है तो यहां पर जो लूप है फोर तरफ चले वाला पूर्थ इंडेक्स तक चलने वाला है यहां पर आई जे हो गया है इसको रेक्टिफाइब कर देते हैं अभी अगर में यहीं चीज लेफ्ट हाफ और राइट हाफ पर लगाऊ यह वाला फॉरलोप जो है लेफ्ट हाफ में कहाँ जिरो से लेके टू दलग चलने वाला है यहां पर लो का वैलू जिरो होने वाला है दो आने वाला है अप्टर कॉल अप्टर कॉल इस फालापाट उंके पर ट novo यह वाला फंक्शन का किहां करने वाला है ओके सो यह में एक मांकर से पॉइंट आउट कर देता हूं याने सिर्फ यह इस पर ही काम करने वाला है यह वाले इस पर एक्जाम्पल के यह साथ अच्छे से समझेंगे डाइग्रमिटिक लिए तो फिलाल तर्म लॉजिक पर दहां देते हैं सो इवहीं लॉजि टा अजज लेटा एट पर्णिशन नम्मर रोट फिल्य च्छों जो भी वेल्लु है अगर वह लेशन या इक्वाल टू है किसके हमारे पिवेट के सो अगर वह लस्तैने इकवाल टू है पिवेट के तो हमें पहले क्या करना है हमें कहले तो हमारे यह का व्लो बढ़ाना है i will be equal to i plus 1 the i plus equal to one is the full-zap so i will be equal to i plus 1 now next thing हमें क्या करना है हमें स्वापिंग दरनी है किसकी किसकी बीच में सो हमारे डेटा के अब आइथ पोजिशन में जो भी डिटा है वो जेथ पोजिशन में जो भी डिटा है वो आइथ पोजिशन में आएगा इसे सेंस इंगल लाइन में वालिक लेते हैं ऐड़ा आई कॉमा डेटा एड़ यह रिंटे एकवल टू डेटा एड़ यह निटा आड़ आइफ को यह यहां पर बैसिकली भी होगा गया कि डेटा एड़ जेज़ पोजिशन में जो भी हमारा डेटा है वह कहां असाइन हो चाह और डेटा ये याने जे पोजीशन में में चैनल हो जाएगा अपसमें सब्सक्राहिए अधि चलने वाला है तब पेहने इंडेक्स पूरा लुप चलने वाला है और अगर सब्सक्राइब करने वाले हैं इंटर्जेंज करने वाले हैं स्वाप करने वाले हैं सब्सक्राइब करने वाले हैं क्या आने वाला है यह आने हैं यह जाएगा जाएगा यंदर और जो यहां चला जाएगा यांपर हम लिएटा एट हाई यो हम सकते हैं किसंद हाई हाइट है यो फचुजन में यहाई वाले पोजिशन में जो डेटा यह लगा जो डेटा है या डेटा ऐड़ में में सिफ्ट हो जाएगा नेकि यह होग I plus one position Q क्योंकि यह पिवेट का original यह actual position है हमारे निटाइट में इस position के basis पे ही तो हमारे यहां पर पार्टिशन होंगे हमारे left-half और right-half दिसाइड होंगे तो इसलिए हमें required है कि यह जो function है यह जो हमारा लोग अपने स्क्रीन के ओपर देख सकते हो मैंने पूरा डाइग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन जो है वो ड्रॉ करके रखा हुआ है सो एकदम स्टेप बाइस्टेप एकदम बेसिक डिटेल के साथ समझेंगे और कुछ भी कन्फीजन रहा होगा आपको कोड में अब मारे फ्रॉक्स नाम की पॉरा प्रॉक्स लिखा हुआ है और साथ में और नाव रिटन करता है इस जो है और इस के वाशाद में हमारे लप कर पाल किया है डिपैंडिंग जुट स्टार्ट से अच्छ से संचाएगे है यह है हमारा डेटासेट बदब इनिशलल हमारा लोगा वेल्य Ultra TO है इसता है झालोल किस तरह से क्वाला है है वनारा डेटा सेट लो है हमारा जीरो और हाई हमारा सब्सक्राइब है हमने हमारा डेटा एस एक यह सो प्रहे कुछ है जो आहीं है फाय होने पहले कहोगा की क्या लोग हो हो रहें हो प्रहमें होग है नहीं दस्क्राइबर्वाउं लेकर वख की च्टाउग होगा देखर को आखिच है जो एक्जीक्योट होने वाला है तो अभी यह तो यहां पर अधर पर प्रश्थन पंक्शन कॉल होएगा इसमें अभी हम अगेन हमारा डेटासेट लो और हाई जो है उसे हम ग्या करतेंगे पास करतेंगे नव सी अब पार्टिशन पर अधर कॉल किया तो पार्टिशन अब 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 पिवेट का वेल्लो देखिए कहां आप हमारा ग्यालने वाला है और अब हे वाला लूप जो है वह सो जो भी आपका लो है वहाँ से लेके वहां से लेके लेके लिए लिखा है इसके चलते हाइध माइनस बन तलग की जो लूप है वो चलने माला है वहां 4th index तक हमारा लूप चलने वाला है, so, let's start, हम इतके भी जो पुरा और ओपरेशन ने वह देखते हैं, so, अब if, हमारा पहला condition की, if, लूप जो है, जो है, 0 से शुरू होने वाला है, when j is equals to 0, j का value 0 का, हम क्या check करें है, data at j, j पोजिशन में जो data है, तो क्या है डेटा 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 इस पोजिशन क्या है 90 है बरबर तो क्या वह less than equal to pivot है तो क्या वह पिवेट से छोटा या उससे बराबर है 90 is not less than equal to pivot लिए बढ़ेंगे यह नहीं हो रहा है तो हम आगे बढ़ेंगे यह आग बढ़ जैगा अब जैगा यह फोटीफाइव और पहले नइंटी था पहले 90 था अब क्या है 45 अब टेटा एट जो है 45 है क्या 45 लेस्ट थैन एकवल टुपिवेट है क्या करना होगा यह वाले कंडिशन से निकलना होगा और आप हम जे का वेलू एक और बढ़ा के चेक करेंगे जो हो जाएगा तू बरबर सब्सक्राइब क्या डेटा है बरबर क्या डेटा है तो हमें ऐसा वेलू मिल गया जो लेट निकवल टू पिवेट है तो हमें सिंपली क्या करना है अब आई का वेलू पहले क्या था माइनस वन प्लस वन क्या हो जाएगा यहां पर हमारा आई है और यहां पर हमारा जै है है ऑना आई और ट् BU फोजिशन की क्या कर देना चाह min Всемग इंड क्या हो वहां पर क्या जाएगा आई वाला सो यह आपको समझ में आ गया होगा हमने से सिंप्ली स्वापिंग की हुई है एक विनिट में इसे हटा देता हूं यह अब हमारा डेटा सेट चेंज हो चुका है वरब अब यहां पर जे और आई के पोजिशन जो है वह वह पोजिशन वाले यह अब यहां पर आप वाले कोई देख लोगे क्या है तो अभी हागे नम वही चेक करने वाले टो ट्रीट ट्रीट क्या है एट है अब एट इस लेस तैन इकवल टू पिवेट सब्सक्राइब नहीं है तो अगे नम आगे शिफ्ट करके एक स्टेप आगे बढ़ जाएंग जो जाएगा फोर अगेन वही चीज़ देख रहें डिटाइट फोर जो है वो क्या है 100 है अगेन नौट लेस तन इकवल टू सेवन बड़ाबन तो यहां पर हंड्रेट तलक जब आया तब हमारा आए जो जो था वो क्या हो गया फूर अब हमारा लुप जो है जे वाला लु सब्सक्राब bakery इन दोलों के पर अब 차ång में परदेना है लिखाy मेरा रथंसेग्ट तो डेटा आट क्ने आप जो है वह क्यों प्रूशएगा BTS अब का पैस उसे चर्पर देना है तोूसर्ण हो लिखाए मैं है और फिन या екृबट इप्लस– lysburn Words ओन जो है जाएगा 7 और डेटाइट 5 जो है वो क्या हो जाएगा 45 ओके अब सपिंग के बाद आपको डेटाइट कुछ इस तरह से दिखेगा यहां पर भी लिखा हुए तो डेटाइट आपर देख सकते हो 45 जो फिफ पोजिशन में आ चुका है वहीं सिस्वी फिफ पोजिशन में हाई वाले पोजिशन में data था जला जाएगा फर्स्ट ऑले फिर आप बोसकते हो आई वाले पसे चुकिए बोल सकते हैं जो प्यूर्ट है जो हमारा 7 था इसको इस सौटेट सब और और आपना पूजिशन मिल चुछा है एक लेकिन सोकेला है तरो उसमें कँछ नहीं होएगा लेकिन यह बाहर नहीं होएगा ascura चारों आपस में अपना प्लेस बदलेंगे लेकिन 7 को कोई एफेक्ट नहीं कर सकता 7 को अपना करेक्ट पोजिशन मिल चुपा है बरबर ओके यहां पर हमारा यहां पर रिकर्शन आ रहा है लेकिन हाई में हम क्या दे रहे हैं लेकिन हाई में हम क्या दे रहे हैं यहां पर मैं इससे पहले में एक स्टेप बताना भूल गया लेफट आप और राइट आप को मैंने आपके अंडरस्टेंडिंग के लिए लिस्ट में लिखाया अलग-अलग पर यह अलग-अलग लिस्ट नहीं होने वाले हैं यह एक ही डिटा सेट है जो हम में इंटेन करने व समझब है इसलिए में सेपरेंट लिखाया तो लेफट आप यहां पर हमारा सिक्स होने वाला है और राइट आप जो हमारा क्या होने वाला यह सारा का सारा डिटास्ट नाइंटी एट हंड्रेड और पोटिफाइफ ओके अभी में जहां पर ता वहां पर आता हूं पाइका वेल्लू यह अपर यह पर प्रेंट पंक्ट्शन आपाई का वहली रिटरण करेंगा जूखेंगा बन वाइन जिटा विटलो जीरो आइंड हाई जिरो यहांने यह वाला वैल्लू वढरकल पोजिशन में यह वाला डेटा सीच डेटा सेट और जिसका लो और हाइज दोनों के उपर, अब यह right half क्या है, तो again data set तो वही है, लेकिन यहापे low का value जो है, वो क्या है, pi प्लस one, तो pi का value क्या है, हमारा one, so one plus one, यहने क्या two, तो two से लेके, तो low का value क्या है two, और high का value क्या है, जो हमारा normal आया है, यहने क्या five, बरबर, अब अगेन quick short call हुआ, right half के ओपर, जहाँ पर की low का value जो है, वो क्या है, 2, और high का value जो है, वो क्या है, 5, संज़ने होगा आपको अगर मैं नहीं समर्ज मैं हम वह फिर से एक बढ़ बता देवां भाइए का वगाली one है तो उस Kazanaisy आन् है क्या हमारे correct position फिए प्रेयर क्रग्ट क किया है यहाँ भन है तो उसके पहले का जो भी है उसको उस पे भी है उसके ब्रुज करेंगे यहांने left half और right half दोनों पर ही हम क्या करने वाले quicksort call करने वाले अब उसके हमने क्या किया है quicksort को again call किया है data set के तोरके हमने same data set पास किया है बस low और high के values जो हैं वो बदल रहे है तो अभी left half के लिए low तो पहले से 0 था और उसका high भी क्या होने वाला उसका higher index भी क्या है left half में सिर्फ एक ही element तो उसका high भी क्या होने वाला जिरो ही होने वाला है one minus one anyway क्या हो जाएगा जिरो हो जाएगा उसे राइट हाफ में अगें हम डेटा से ठीक quicksort call कर रहे है है राइट हाफ पे और यहां पर डेटा सेट रहने वाला है पर उसका low जो है वो क्या हो जाए गएदर पाइब लस्वन यहां से लेके कहाई जो है वो क्या है यहां तलब इस पर भी हमने क्या किया अगें quicksort call कर दिया अब अब कहानी यहां से शुरू होती है अब लेफ्ट हाफ के ओपर हमने quicksort call किया तो सी हमने बेस कंडिशनल अभी quicksort again call हो जाएगा तो यह इथर आएगा यहां पर डेटा सेट वही रहेगा लोग का विल्लू जीरो है आई का विल्लू भी क्या है जीरो है अब एक मिनिट में स्क्रीन पियर कर देता हो अब जो लेफ्ट हाफ है उसके जगवे भी क्या है हमारा zero है और राइट हाफ पे भी हमारा क्या है जीरो ही है यहां पर हमने इसलिए बेस कंडिशन लगा रखाए यहां पर क्या कंडिशन कहा किया कि अगर लो जो है वो lesser than high है तो lower high दोनों left half की case में इस वाले case में lower high दोनों का बलू क्या है जीरो है तो low is not less than high तो आगे का पाट execute हो गाई ने यही पर ही अटक जाएगा यही यही पर रुख जाएगा अब आते हैं इसके right half पे तो यह वाला जो call था इसने again इसको call किया पर lower high का बलू same है इसके चलते यह वाला condition satisfy नहीं हुआ जिसके चलते यह वाला पाट execute नहीं होगा तो यहां पर इसले मैंने लिखावा है left half के लिए कि since low is equals to high lower high दोनों ही 0 है तो low is not less than equal to high so stop अब आते हम इसके right half पे कहांदे यह वाला section यह यह do four is sorry do three fourth fifth index में जो भी है second third fourth fifth वाला तो यह वाले जो टाइठाफ है इस पर हम operation अभी राइठाफ में अगे अगेन आप देखो यहां पर लो का value जो है वो क्या है वो क्या थैने one plus one तो लो का value जो है वो क्या है आई का value क्या हो जाएगा two minus one so अभी एक काम करते में step by step समझते जैसे हम वो function के साथ समझ रहे थे तो सी राइठाफ के अबर बिक फोट क्यों हूँ ओड रहे बर विध डेटासेट विध सेम डेटासेट और पाइ का value 2 sorry पाइप लो का value 2 और आए का value 5 अब यहां पर जैक होगा तो क्या low यानि टू है वो less than less than 5 है तो yes 2 is less than 5 low is less than high तो यह तो partition function call हो जाएगा with same data low and high data low and high तो अब अब है तो partition function call अगेन हम क्या करेंगे आई का value निकालेंगे जो हो जाएगा इदर low minus वर्याने 2-1 जाएगा 1 हो जाएगा इका बेल्यागा पर यहां पर जाएगा data at high तो अभी यह low का value है 2 बरबर low का value है 2 high का value है 5 तो लूप जो हो कहा से गातलब चलेगा 2,3,4 वाले जो इंडेक्स है इन्हीं के उपर हमारा लूप जो है वो चलने वाला है बरबर सो लेट स्टार्ट अब उन तीनों के iterations हैं में यह आपे लिखे हुए है सेम वही condition है कि अगर data at j तो जब j का value 2 है तो हम check कर रहे है कि if data at j is less than equal to pivot so data at j तो जब j का value 2 है तो data at 2 यहां पर आप यह वाला data set देख सकते हो data at 2 जो है वो क्या है 90 है बरबर अब 90 is less than pivot यहने 45 तो 90 जो है वो less than equal to 45 है क्या तो definitely नहीं है सो हमारा j step आगे बढ़ेगा अब j का value 3 तो data at 3 is 8 तो क्या data at i sorry data at j यहांने 3 जो है sorry 8 जो है क्या वो less than equal to pivot है तो यह it's less than equal to pivot क्योंकि 8 जो है वो lesser than 45 है सो अब यह conditions है हमारा हो रहा है तो जब यह conditions है नहीं हो रहा था फॉस्ट वाले iteration में तो हमने इस वाले पार्ट को skip किया था लेकिन अब यह conditions है हो रहा है ले होते हैं अभी यहां पर right half में proper way से swapping नहीं होती क्योंकि i-1 होता right half 2 से शुरू हो रहा है इसलिए i-1 तो अकॉर्डिंगली जो भी आप data से ट्रेफर करोगे बतलब जो भी आपका right half और left half उसके हिसाफ से आपको i-1 मिल जाएगा आप अब हमें क्या करना है से डेटा आइड आइड जे पोजिशन को आपस में क्या कर देना है स्वाप कर देना है आइक बढ़ जाएगा जे का वलू क्या हो जाएगा अब हम यह वाले डेटा सेट को रेफर करेंगे हमारा अपड़ेटे डेटा सेट जब जब जेका वेलू 4 होगा तो अभी आप आप देख सकते हो जेका वेलू 4 है तो डेटा क्या है डेटा 4 जो हो क्या है 100 सो क्या 100 less than equal to 45 है तो definitely not सो हम आगे कुछ भी नहीं करने वाले तो य यह वाला लोग जो है जो एक कोप्लिटली चल खता हो चुका है सब हम इस लोग से बाहर आ जाएंगे और यह वाली लाइन जो है वह से एकसिक्यूट करेंगे तो यह वह वह ही लाइन जिसके चलते हमारा पिवेट जो है वह स्टाप हो रहा है वरेबर सेम वाई तो आइका वुआ धूँगे मांने अभी स्वापिंग पिवेट विद आहे पिलस वन मतला मतलब पिवेट और आई-प्लस-वन पॉजिशन जो डेटा है उससे में आपस में क्या कर दाएगे swap कर देंगे so data at third position क्या हो जाएगा 45 and data at high and data at fifth position क्या हो जाएगा 90 so अब देख सके data at third position 45 and data at fifth position is 90 so अब यह वाला पार्ट भी खतम होगे so अब हमारा pivot जो है वो क्या है 3 है sorry pivot का correct position जो है वो क्या है third position अब उसके पहले जो है वो है अब गारा left half उसके बाद जो भी है वह है हमारा right half बरब हैं so यहाँ पर मैंने से लिख दिया है so left half है हमारा eight okay right half जो है वो क्या है हमारा hundred कमा 90 अभी left half अगेन अकेला element है तो since low or high दोनों equal है so low is not equal तो low is not less than equal to high so stop so see again यहाँ पर होएगा क्या जिसे अभी आप देख सकते हो पहले क्या हुआ था हमने इसके उपर call किया राइट फिर इसके लेफ्ट हाफ और इसके राइट हाफ यहाँ पर लेफ्ट हाफ 6 और राइट हाफ जो यह पूरा आप अगया काम नहीं चला यह राइट हाफ फे अब देख स्वाट का आगया काम नहीं चला इंदेसे लेफ्ट हाफ का बेस कंडिशन द्रेट इसके चलते आगे करे कोड़ जो एक्जिग्जिव्ट नहीं हुआ तो अकेला element था तो एज़ टेस रहेगा तो भी consider it as मतलब अब definitely एक ही element तो क्या ही sort होगा अब राइट हाफ पे हमने again quick sort call किया था इसके चलते again हमने सारा procedure किस पे किया था भी राइट हाफ पे किया अभी उस राइट हाफ में भी हमें pivot का जब correct position मिल गया अभी उसके पर हम अगेन लेफ्ट हाफ और राइट हाफ निकाल रहे तो इसका लेफ्ट हाफ जाएगा एट वाला और इसका राइट हाफ में क्या जाएगे 100,90 मैंने यह थे लिखा हुआ है अब अगेन इन दोनों पे quick sort call होएगा बरबर तो यह एक क्या रेकरशन में जा रहा है पहले हम ने इस पे कॉल किया फिर इसके लेफ्ट हाफ राइट आफ पर कॉल किया फिर Cait ऍ मैंने लेफ्ट अब और आ क्सा पॉर करेंगे लोँर हई दोनों ही क्या होने वाला है वरबर इसके चलते यह क्या हो जाएगा यह वाला base condition जो है उजट इससाइ नहीं करेगा इसके चलते यह रुख जाएगा सो left half पे quicksort नहीं लगने वाला है लेकिन right half पे लगेगा right half पे क्या है 100 meno 90 है सो अब 100,90 है सो local value जो है यह आप देख सकते हो वेल आपडेट को सभख ऑगा और ऐका बोग जो है वो क्या है भरवर आइका वेल्लू लो dat qabrel क्या होएगा 3 तृमी मैं इसके शाह सब शबशन सब जब हम इसके वारा ऑर historic is it कि यहांए जब हम इसके राइट हाफ पर उपर क्विक्स हॉट काल करेंगे यानने यह उपर को मारा एंटी के उपर जब हम्हां ने लिए आप खरेंगे यहां पर हमारा डेटास सेव रहेगे वहाई इसके चलते पंक्षण कॉल यहां partition क्या गरेगा i का value निकालेगा i का value निकालेगा pivot का value निकालेगा higher low तो हमें पता ही है अब again j वाला loop जो है वो चलेगा कहां से कहां तलग low से लेकि है high तलग फर high से एक कम तलग चलेगा क्योंकि यहां पर range function अमने यूज़ किया है so low का value है क्या है लोका value यहां पर 4 और i का value 5 5 से एक कम यहने 4 तलग यह वाला जो लूप है यह सिर्फ एक की बार चलेगा हो है इस वाले value के ओपर 100 वाला value जो है हमारा उसके ओपर यह जो यहां पर data set बना हुआ है यह इस operation के बाद बना हुआ है सो हम इसके लिए यह वाले data set रफर करने वाले इत पूरे calculation के लिए हमने यह वाले data set रफर किया है कि और करने के बाद हमारा data set यह आया है कि उसके यह वाले data set को आपको रफर करना है जो extreme right में है अभी जे का वेलू जब 4 होगा जो data at 4 जो जो है क्या है 100 है यहां पर देख सकते हो जो जब जे का वेलू जो है 4 या 4 है जो data at j यह यह जो है 100 is less than equal to pivot है यह नहीं हमें देखने है 100 क्या है less than equal to pivot या 90 है क्या पिकि यह आप 90 लास्ट एलिमेंट है यह हमारा पेट है 100 is not less than equal to 90 definitely 100 less than equal to 90 नहीं है तो हमारा पेट जो है यह वाला condition जो हो जाट इससा ही नहीं हो रहा है इसके चलते क्या हो जाएगा यह आई प्लस वन बढ़ने का बतलब अंदर का जो भी पूरा दिया है लो कमा है तो लोग का विलू 4 है आई का विलू 5 है और रेंज फंक्शन यूज़गा है तक नहीं है से एक कम तक चलेगा यहने 4 तक 4 के उपर ही चले वाला है सो अब यह लोग टर मिनिट हो चुका है फॉर लोग अब हम इसे बाहर आएंगे अब आई प्लस वन पोजिशन आई का वेलू क्या था हमारा इधर आप स्ट्री यह था कुछ बढ़ा नहीं है जरूर नहीं है कि हमेशा बढ़े यह बढ़ा ही नहीं है जितना था उतना ही है स्ट्री असे अब इसके चलते हैं आप देख सकते हो फौजिशन में नैंटी अर फिन्त पोजिशन में इधर आजाएगा और फोजिशन में जो हैंड्रेड आए इधर आजाएगा अब इसके चलते अगें आप देख सकते हो फोर्थ पोजिशन में 90 और फिफ्फ पोजिशन में 100 अब पिवेट का जो पोजिशन है वो क्या है फोर्थ पोजिशन सुनाव सी यहां पर यह लेफ्ट अपर पाट फोड़ दिलीट हो गया है तो अब पिवेट का जो करेक्ट पिवेट पोजिशन है वो पिवेट व्यांट इसके वाज में जो बच्चा वो क्या है राइठव सो अगर आप चाहे तो आगें इसको भी एक राइठव आप मान कि इसको अलग सा एक partition बना सकते हो अगें इसके उपर एक विक्सट वाला जो function है वो call होएगा राइट तो यह वाला पार्ट जब यह जो हमारा i-plus-one होता है यह हमारा किसका position होता है पेवट का correct position होता है इन इस केस हमें आप्लास का वेल्यू क्या था क्या मिला था फोर विला था पार्टिशन function 4 रिटेंड करने वाले वाले । अभी उस पूल 4 की बेसे ब्रबर उस 4 की बेसेस पर यह लेफ फार राइट आ होगेगा पैडरेगा अब यहां पर विक स्कॉड पॉर्ट संब और और तेटा सेट के साथ और जो क्या रहेगा तो यहाँ पर लोका बलो जो था फोर और ओके कि अपर पाई का बनुठ फूरी यह तो अगर यह function call भी हो जाएगा तो भी आगे जाके quickshot again call होने के बावजूद भी रुख जाएगा क्योंकि low का value less than high नहीं होगा low का value 4 है high का value 3 है तो definitely यह नहीं चलने वाला है अभी right half के ओपर again quickshot call होएगा right half के ओपर quickshot call होएगा data as it is हमारा data set रहेगा पाई का value 4 है तो 4 plus 1 याने 5 वराबर याने यह हमारा initial याने यह हमारा low होने वाला है और high का value भी जो है वो क्या होने वाले 5 होने वाला है अगें जो जब यहां पे quickshot again call होएगा low and high उनों का value सेम होगा तो यह वाला condition satisfy नहीं होगा इसके चलते यह वाला जो राइठाप है इसके ओपर भी हमारा quickshot का logic जो हो काम नहीं करने वाला है function call होएगा लेकिन logic काम नहीं करेंगा क्योंकि बेस condition जो है वो satisfy नहीं हो रहा है so I hope आपको पूरा clear idea मिल चुका होगा तो यहां पर अब हमारा data set जो है आप देख सकते हो completely ascending order में जो है वो क्या है sorted है see बहुत ही simple है कुछ नहीं है इस पे simply and quickshot से सबसे पहले चेक करें कि lower high की basis पे कि low जो है वो lesser than high है या नहीं अगर है तो हम partition function को बुला रहे partition function में actual काम हो रहा है partition function में पीवेट निकाल रहे है I का value set करें यह जो भी है वो सब कुछ हम partition में करें हम loop में इतरेट करकिए भीवट्गा करेक्ट पोदेशन निकाल गए जो घुए हमारे स्वैपिंग है वह भी हमारे पार्टिश्म function में हो रहा है बस partition function में एक value रिटन कर रहा है उस value के basis पे हम अमारे लेक्ठाव और राइटाव दोनों के पर quick sort जाला जो function है वो हम call कर रहे अधिंग अधर देन दिस आपको definitely समझ बनेगा सब्सक्राइब और अब हम इसका implementation जो है वह देखते हैं तो लेट स्टाट विट इंप्रिमेंटेशन है यह पर इसाम एक data set बना देते हैं यह मैंने लिया कुछ और लेते हैं और यह मार्स में प्राइस लेता है आप से जन लिस्ट यहां प्याप कोई भी वे लिए लिए सब्सक्राइब 23145 90 95 लिते नहीं डिवन एक सांपल में लिया था तू और ठीक लेते हैं वान आमने पहले लिए लिए 11 जनेते हैं अब अपने साफ से चेंज करके अब अपने साफ से चेंज करके अपर ही चेंज करने होंगे अब प्रिंट लगा लेते हैं कि सौट से पहने क्या है हमारा डिटा से लिए कि डेटा सेट बिफोर क्विक साथ और यहां पर आएगा हमारा जो यहां प्राइस अब अब हमें क्या करना है मैं हमारे डेटा सेट के ऊपर क्विक साथ का फंक्शन वह कॉल करना है अब हमारे डेटा सेट के पर क्विक साथ का फंक्शन कॉल करते हैं सो क्विक अंडर स्कूर साथ यहां पर हमारे डेटा सेट का नाम देना है पहले सी क्विक साथ फंक्शन क्या परामेटर लेता है पहले डेटा सेट लेता है लो लेता है हाई लेता है टेटा सेट का हमें व आपने आप में ही मतलब यहां पर यह कुछ रिटान नहीं कर रहा है सो अब यहां पर क्या हो रहा है प्राइस जो है मतलब यहां पर हमारा डिटासेट होता है उसके अंदर ही सॉर्टिंग होती है मैंने आपको डिखाया ट्रॉट करके कि जो हमारा डिटासेट है उसके अंदर ही एलिमेंट्स अपना पोसिशन बदलते हैं आपने अपने आप में अंदर हो जाएगा सॉट हो जाएगा अब हमारा सॉटे डेटा सेट प्रिंट करा लेते हैं तो डेटा सेट काफ्टर फिक सॉट पके यहां पर अगेन अब प्रिंट कर लेते हैं कि प्राइज के अंदर ही सारे जैंजियों सो चुके आउंगे यह वाले फंक्षन को कॉल करने के बाद अब प्राइज जो हो सॉट हो चुका होगा वाइलपंक सेव कर देते हैं अब हमारा पाइटन शेल ओपन करते हैं अब प्राइटन शेल में आपन करने अब आप प्राइटन कर सकते हो यूजिंग फॉंक्शन एप्साइब और आप यहां रन मोडूल से डिर्क्ली भी रन कर सकते हैं आप को दिखरा है और आपको दिखरा है तो पुरा अन्जॉट अप्रक्विक साथ हो चुका है और आपको लिएटन वीडियो अगे हो समझ महां होगा तो दू शेयर वैलवेबल फीदबाक थैंक्ट्यू